नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Aman Prayas GK GS पर। तो जैसा कि फ्रेंड्स कल हमने एक वीडियो अपलोड किया था आपका SSC CGL 2024 के एग्जाम डेट को लेकर, तो उसमें ही उसमें ही आप लोगों ने बहुत सारा कमेंट किया कि SSC MTS 2024 का भी एग्जाम डेट के बारे में थोड़ा हमें बता दिया जाए, ठीक है। तो आज का जो वीडियो है आपका SSC MTS 2024 के एग्जाम डेट को लेकर ही है कि आपका SSC MTS 2024 का जो एग्जाम है आपका कब तक हो सकता है, ठीक है। हम जो बात करेंगे वो दोस्तों आपका पिछले साल के डेटा के आधार पर बात करेंगे। आपको पहले बता दें कि मेरा एसएससी में ना कोई रिश्तेदार बैठा हुआ है और ना ही एसएससी के द्वारा मुझे मेल आता है कि हाँ हम इस दिन एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं, ठीक है, और ना ही वहाँ पर मेरा कोई सूत्र काम करता है, ठीक है। तो हम जो भी बात करेंगे आपका पिछले साल के डेटा के ऊपर ही बात करेंगे और सिर्फ हम बात करेंगे और आप ही खुद अनुमान लगा लीजिएगा कि आपका जो एग्जाम है वो आपका SSC MTS का वो कब से शुरू होने की संभावना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर सब्सक्राइब कर लिए होंगे तो नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर क्लिक भी कर दीजिएगा। लेकिन उससे पहले सो फ्रेंड्स आपका एग्जाम कब से शुरू होगा कब से शुरू नहीं होगा ये तो आपका अलग विषय है, लेकिन एक बात ये कंफर्म है कि SELECTION उसी का होगा जो नियमित रूप से स्टडी कर रहे होंगे और मॉक लगा रहे होंगे, ठीक है। तो मॉक आप लगा कहाँ पर सकते हैं, तो मॉक लगाने का जो अब तक का मार्केट में सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है वह है दोस्तों आपका टेस्ट बुक। और टेस्ट बुक पर दोस्तों अभी आपका ऑफर भी चल रहा है SELECTION MERA HAQ SALE के नाम से, ठीक है। इस सेल के दौरान अगर आप इनका ईयरली का टेस्ट बुक पास प्रो लेते हैं तो दोस्तों आपको ये तीन सौ पंचानवे रुपये में मात्र मात्र मिलने वाला है। कूपन कोड अगर आप APG यूज करते हैं तो आपको यहाँ पर दस परसेंट की जगह बारह परसेंट का अभी एक्स्ट्रा ऑफ मिलेगा। ये जो ऑफर है आपका अट्ठाईस से इकतीस जुलाई के बीच तक चलना है। अगर इस सेल के इस डेट के दौरान अगर आप पास को परचेस करते हैं तभी आपको तीन सौ पंचानवे रुपये में मिलेगा, अदरवाइज ये पास आपको छः सौ निन्यानवे में मिलेगा, ठीक है। टेक्स्ट बुक के ऊपर दोस्तों जैसा कि आपका SSC CGL का एग्जाम होना है, एमटीएस का होना है, रेलवे का होना है, बैंक का होना है, ठीक है। तो SSC CGL का दोस्तों आपको यहाँ पर नौ सौ इकतीस मॉक टेस्ट मिलता है, दो सौ चौवन पीवाईपी यानी कि प्रीवियस पेपर मिलता है। वहीं पर सीएचएसएल की बात करते हैं तो नौ सौ तिहत्तर मॉक टेस्ट और दो सौ सतहत्तर पीवाईपीज मिलते हैं। इसी प्रकार से सभी examo का मॉक टेस्ट वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, बैंक का तैयारी कर रहे हो या डिफेंस का या स्टेट लेवल का कोई एग्जाम का तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम का मॉक टेस्ट और पीवाईपीज आपको मात्र मात्र एक सौ पंचानवे रुपये में, सॉरी तीन सौ पंचानवे रुपये में एक साल के लिए आपको मिलने वाला है। कूपन कोड APG अगर आप यूज करते हैं तो इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कॉमेंट सेक्शन में भी पिन क्या रहेगा। आपको एक हम डेमो दिखा देते हैं आपका पिछले बार जो SSC CGL का जो एग्जाम हुआ था दो हज़ार तेईस में, ये दोस्तों आपका SSC CGL का ये आपका आंसर की है और ये आपका इनका मॉक है जो कि इनको इन्होंने एग्जाम से पहले प्रोवाइड कराया था और सेम टू सेम क्वेश्चन आपका मॉक का आपको एग्जाम में देखने को मिला था। ऐसा बहुत सारा आपका यहाँ पर एग्जाम्पल है, ये तो आपका सिर्फ सीजीएल का है। इसी प्रकार से दोस्तों आप अगर इनका कोई भी एग्जाम देते हैं तो यहाँ पर भी आपको यहाँ इनके मॉक से आपको प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलता है। अगर प्रश्न नहीं रहेगा तो आपको उसी से रिलेटेड आपको प्रश्न वहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। तो अगर आप इनका परचेस करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कमेंट सेक्शन में पिन क्या हुआ है, कूपन कोड APG जरूर यूज कीजिएगा। हम लोग चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग तीन साल के डेटा को देखेंगे कि उसका last date for apply apply online का क्या था और उसका जो सीबीटी एग्जाम स्टार्ट हुआ था वो डेट क्या था, ठीक है, और उन दोनों डेटों के बीच आपका कितने दिनों का गैप था, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग 2023 के बारे में बात करते हैं। तो 2023 की बात करते हैं तो 2023 का जो आपका last date for apply online application था वो दोस्तों आपका 21 जुलाई का था, ठीक है, यानी कि इक्कीस सात दो तेईस को आपका फॉर्म भराना बंद हो गया था। साथ में जो सीबीटी जो एग्जाम स्टार्ट हुआ था वो आता दोस्तों आपको बता दें एक सितंबर से आपका सीबीटी एग्जाम स्टार्ट हुआ था, ठीक है। लेकिन उससे पहले एक चीज़ और होता है करेक्शन डेट, ठीक है, करेक्शन डेट भी इंपॉर्टेंट है, क्यों है वो आगे चलकर हम बताएंगे। तो करेक्शन जो डेट था वो दोस्तों था आपका छब्बीस से अट्ठाईस जुलाई के बीच, ठीक है, कि यानी कि इक्कीस को आपका समाप्त होता है और छब्बीस जुलाई से आप लोग करेक्शन कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर देखेंगे गैप तो करेक्शन डेट और लास्ट डेट में पाँच दिनों का गैप आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ठीक है। इसके बाद दो हज़ार बाईस की बात करते हैं तो दो हज़ार बाईस में आपका जो last date for apply online का था वो था दोस्तों आपका चौबीस दो दो हज़ार तेईस, यानी कि चौबीस फरवरी को आपका लास्ट डेट था अप्लाई करने का। और सीबीटी एग्जाम जो स्टार्ट हुआ था वो डेट था, वो डेट आपका दो मई को था, ठीक है। इसके बाद इसका जो करेक्शन हुआ था, करेक्शन डेट था आपका दो मार्च का, ठीक है, यानी कि दो और तीन मार्च से आप लोग करेक्शन कर सकते थे। तो यहाँ पर आपका लास्ट डेट और करेक्शन के बीच दोस्तों बात करेंगे तो यहाँ पर आपका कितना दिनों का गैप था, यहाँ पर आपका पाँच दिनों का गैप था। और यहाँ पर बात करेंगे लास्ट डेट और करेक्शन डेट के बीच तो यहाँ भी दोस्तों आपका ज़्यादा दिन का गैप नहीं था, चौबीस छः तीस एक तीस इकतीस सात और सात एक आठ, ठीक है, यहाँ पर आठ दिनों का यहाँ पर आपका गैप था, ठीक है। अब जो आपका है वह है आपका दो हज़ार इक्कीस का। दो हज़ार इक्कीस की बात करते हैं तो दो हज़ार इक्कीस में आपका जो last date for apply online था वो था आपका तीस अप्रैल का था, यानी कि तीस अप्रैल को तीस अप्रैल दो हज़ार बाईस था, यानी कि लास्ट डेट था। इसके बाद जो सीबीटी एग्जाम आपका स्टार्ट हुआ था वो एग्जाम स्टार्ट हुआ था आपका पाँच जुलाई के बीच, ठीक है, पाँच जुलाई से एग्जाम स्टार्ट हो गया था। और करेक्शन जो डेट था वो डेट था आपका पाँच मई से लेकर नौ मई तक, ठीक है। यहाँ भी आप लोग देख रहे होंगे छः दिन का गैप आपको यहाँ पर देखने को मिला था, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका छः दिन का गैप था। इसके बाद हम लोग देखते हैं दो चौबीस के बारे में। तो दो चौबीस में जो लास्ट डेट है आपका फॉर्म को अप्लाई करने का वो है दोस्तों आपका इकतीस जुलाई, ठीक है, यानी कि आज है आपका तीस जुलाई, तो कल आपका लास्ट डेट है। तो जो भी लोग फॉर्म को नहीं फिल किए हैं आप लोग जाकर फॉर्म को जरूर से जरूर फिल कर लीजिएगा, ठीक है। जो लोग करना चाहते हैं और जो लोग ये चाहते हैं कि एक पोस्ट, एक जो वैकेंसी है वो मेरा हो जाए, वो तो पहले ही कर लिए होंगे, ठीक है। इसके बाद जो करेक्शन जो डेट है वो डेट है दोस्तों आपका सोलह से सत्रह अगस्त, ठीक है। यानी कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको कितने दिनों का गैप देखने को मिला है। यहाँ पर आपको लास्ट डेट में और आपका करेक्शन डेट में कितने दिनों का गैप है, तो पंद्रह दिनों का गैप है, ठीक है। और सीबीटी जो एग्जाम स्टार्ट होगा, जो एसएससी के द्वारा जो कैलेंडर जारी किया गया था वो जारी किया गया है आपका अक्टूबर और नवंबर में। लेकिन हम लोग बात करेंगे कि एग्जाम आपका अक्टूबर में शुरू होगा कि नवंबर में शुरू होगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप यहाँ पर एक, एक चीज़ देख लीजिए कि आपका दो हज़ार तेईस में जहाँ पर आपका पाँच, पाँच दिनों का गैप था, वहीं पर दो हज़ार बाईस में आपका आठ दिनों का गैप था, दो हज़ार तेईस में आपका छः दिनों का गैप था, लेकिन वहीं पर वो गैप आपका दो चौबीस में पंद्रह दिनों का चला जाता है। तो इससे तो एक बात स्पष्ट हो जा स्पष्ट हो जाता है कि आपका जो एग्ज़ाम है, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस, बाईस, तेईस के तुलना में जितना दिनों का आपका गैप हुआ था लास्ट डेट और सीबीटी एग्जाम स्टार्ट होने के बीच, उससे ज़्यादा समय लगना है, ठीक है। ये तो इतना कन्फर्म है क्योंकि आपका अगर पहले ही एग्ज़ाम शुरू करना होता इक्कीस बाईस तेईस से पहले तो आपका करेक्शन डेट में इतना ज़्यादा का गैप एसएससी नहीं देता, ठीक है। तो इससे तो एक बात कंफर्म है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आपका लास्ट डेट जो था दो हज़ार तेईस इक्कीस बाईस में और जो आपका सीबीटी जो एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था उसमें कितने कितना दिनों का गैप था, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम लोग दो हज़ार तेईस की बात करते हैं। तो दो तेईस में जो गैप आपका था लास्ट डेट फॉर्म अप्लाई करने का और सीबीटी एग्जाम स्टार्ट होने का, वो था आपका बयालीस दिनों का गैप, ठीक है। और अगर आप लोग करेक्शन डेट से देखिएगा तो करेक्शन डेट से आपका पैंतीस दिनों का गैप था, ठीक है। वहीं पर एम टी एस दो हज़ार बाईस की बात करते हैं तो आपका वो गैप सड़सठ दिन का हुआ और करेक्शन डेट से आपका ये गैप साठ दिन का हुआ। और एम टी एस दो हज़ार इक्कीस की बात करते हैं तो ये गैप आपका छियासठ दिन का हुआ, ठीक है। लास्ट डेट अप्लाई फॉर्म करने का और सी बी टी एग्जाम स्टार्ट होने का छियासठ दिन था और करेक्शन डेट से बात करेंगे तो ये आपका संतावन दिन था, ठीक है। ये ये सारी चीज़ें तो पिछले साल की है, लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं दो चौबीस के एग्ज़ाम डेट को लेकर। तो दो हज़ार चौबीस के एग्ज़ाम डेट को लेकर जब हम लोग बात करते हैं तो अगर हम इन तीनों साल का एवरेज भी निकालते हैं तो एवरेज निकल कर आता है आपका अंठावन दिन का, ठीक है। एवरेज कितना दिन का निकल कर आता है? अंठावन दिन का, ठीक है। तो चलिए अंठावन दिन नहीं, हम लोग साठ दिन का, साठ दिन का एवरेज मान के चलते हैं, साठ दिन यानी कि दो महीना, ठीक है। दो महीना का गैप हम लोग मान के चलते हैं। अगर हम लोग दो महीना का भी गैप अगर मान के चलें तो ये जो आपका एग्ज़ाम जो डेट था वो आपका एक अक्टूबर तक हो जाना चाहिए था, यानी कि एक अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाना चाहिए था, ठीक है। लेकिन ऐसा दोस्तों आपका होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर देखिए इकतीस जुलाई है, आज जुलाई है, तो अगस्त सितंबर यानी कि दो महीना ऐसा बीत गया और आपका जो एग्ज़ाम है एक अक्टूबर से शुरू हो जाना था। अगर हम लोग साठ दिन, सात दिन का भी गैप लेकर चलते हैं तो, लेकिन आपको बता दें कि ऐसा होगा नहीं, एक अक्टूबर से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने की कोई भी संभावनाएँ नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि एसएससी ने जो आपको कैलेंडर जारी किया है उसमें साफ-साफ बताया है कि एग्ज़ाम आपका अक्टूबर और नवंबर तक जाएगा, यानी कि अक्टूबर में शुरू होगा और एग्ज़ाम आपका नवंबर तक जाएगा। अगर मान के चलिए कि एक अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम स्टार्ट भी हो जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा कितने शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा? ज़्यादा से ज़्यादा आपका दो चौबीस का जो एग्ज़ाम होगा, आपको पहले बता दें पैंतालीस शिफ्ट से ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। पैंतालीस शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा और इससे ज़्यादा आपको नहीं जाएगा। पैंतालीस शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट कराने का मतलब है पंद्रह दिन, ठीक है। तो पंद्रह दिन की बात करते हैं तो एक अक्टूबर से लेकर अगर पंद्रह दिन को हम लोग गिने तो पंद्रह अक्टूबर, मान लीजिए दो चार दिन छुट्टी भी हो जाता है तो बीस अक्टूबर तक, ठीक है। तो ये कोई मतलब नहीं बनता है कि आपका एग्जाम एक अक्टूबर से शुरू होगा। अब आपका एग्जाम शुरू कब होगा ये जानिए, ठीक है। तो एसएससी ने जो डेट दिया है आपका अक्टूबर नवंबर, यानी कि एग्जाम आपका अक्टूबर में शुरू होगा और आपका नवंबर तक जाएगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले आपको हम जो करेक्शन डेट था उस डेट से लेकर बात करते हैं। यहाँ पर आपका पैंतीस दिन, छत्तीस, साठ दिन और संतावन दिन, अगर इसका एवरेज निकालते हैं तो ये एवरेज निकल कर आता है पचास दिन का, ठीक है। ये एवरेज का निकल कर आता है पचास दिन का। अगर करेक्शन डेट से भी हम लोग देखें तो आपका सत्रह अगस्त तक आपका करेक्शन होना है, ठीक है। तो करेक्शन एक सत्रह अगस्त से लेकर अगर पचास दिन हम लोग जोड़ते हैं तो ये डेट आपका जाता है सात नवंबर को, ठीक है, कि सात नवंबर से आपका एग्जाम स्टार्ट होगा। लेकिन इतना भी लेट आपको एसएससी नहीं कराएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग को मालूम है सात नवंबर से आपका छठ पूजा स्टार्ट होना है, ठीक है, तो ये डेट भी आपको नहीं जाएगा, ठीक है। तो जो डेट जाने ए, आपका एग्जाम डेट जो होने की संभावना है वो दोस्तों आपका पंद्रह से बीस अक्टूबर के बाद, ठीक है, यानी पंद्रह से बीस अक्टूबर के बीच, सॉरी बाद नहीं, आपका पंद्रह से बीस अक्टूबर के बीच आपका जो एग्जाम है वो दोस्तों आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ये इतना, ये डेट आपका कंफर्म है, ठीक है। जब आपका डेट आएगा तो आप मिलाइएगा, तो आप लोग को इसी के आसपास जो डेट है देखने को मिलेगा, यानी कि पंद्रह अक्टूबर के बाद जो आपका एग्जाम है स्टार्ट हो जाएगा बीस अक्टूबर से पहले। और एग्जाम पहले आपको बता दें कि पैंतालीस शिफ्ट से ज़्यादा आपका एग्जाम जाना नहीं है, क्योंकि आप लोग को मालूम होगा दो हज़ार बाईस में आपका ये, ये आपका संतावन शिफ्टों में एग्जाम गया था, जहाँ पर आपका बारह हज़ार प्लस वैकेंसी था, ठीक है। वहीं पर दो हज़ार तेईस की बात करते हैं तो दो हज़ार तेईस में आपका छत्तीस शिफ्ट में गया था एग्जाम, ठीक है, जहाँ पर आपका पंद्रह सौ पंद्रह सौ सोलह सौ वैकेंसी था, ठीक है। तो इस बार जो आपका है वो आपका आठ हज़ार प्लस वैकेंसी है, ठीक है। तो आठ हज़ार प्लस वैकेंसी है, तो ये एग्जाम आपको ज़्यादा ज़्यादा पैंतालीस शिफ्ट में जाएगा। और पैंतालीस शिफ्ट में जाने का मतलब है कि आपको एग्जाम के लिए पंद्रह दिन उसको चाहिए, एसएससी को चाहिए कि पंद्रह दिन में आपका एग्जाम कंडक्ट हो जाए, क्योंकि एक दिन में आपका तीन शिफ्ट में एग्जाम कंडक्ट होता है, ठीक है। तो ये एग्जाम अगर मान लीजिए कि पंद्रह अक्टूबर से भी स्टार्ट होता है, यानी मान लीजिए कि बीस अक्टूबर से स्टार्ट होता है, तो बीस अक्टूबर से एग्जाम स्टार्ट होगा और ये एग्जाम आपका पाँच छः नवंबर तक जाएगा, ठीक है, क्योंकि पाँच छः नवंबर तक जाएगा, क्योंकि आपको मालूम होगा कि सात नवंबर से छठ पूजा स्टार्ट होना है और एसएससी ये चाहेगा कि छठ पूजा से पहले ही आपका एग्जाम है जो कि ख़त्म करा लिया जाए, ठीक है। बाकी क्योंकि आप लोग को मालूम है छठ पूजा में आपका दो तीन दिन का छुट्टी भी हो जाता है, लेकिन इससे ये कोई मतलब नहीं बनता है। अगर चाहे तो वो छुट्टी के बाद भी एग्जाम आपका स्टार्ट होगा, क्योंकि दो हज़ार बाईस में आप लोग को मालूम होगा कि एग्जाम आपका दो चरण में हुआ था, ठीक है, ठीक है। तो उसी प्रकार अगर चाहे तो हो सकता है। और आपको बता दें कि बारह अक्टूबर को आपका विजयदशमी का भी त्यौहार है, ठीक है, तो ये भी एक तर्क बनता है कि विजयदशमी के बाद आपका एग्जाम शुरू हो, तो पंद्रह से बीस अक्टूबर के बीच आपका एग्जाम शुरू होगा और जो एग्जाम आपका पाँच छः नवंबर तक जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि आपका एग्ज़ाम कब शुरू होगा और कब ख़त्म होगा। अगर आप लोग के मन में भी कोई डाउट है एग्ज़ाम को लेकर या कोई अपना तर्क देना चाहते हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। आप लोग का स्वागत है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।